वेल्कम बेक तू माई यूटूब चैनल टैग बावरा कैसे हो दोस्तो आज मैं आपको बताता हूँ अडॉप प्रीमियर बेसिक मैं आपको बताऊंगा इस पर कि कैसे आपके वो अपने वीडियो को एडिट करना है कौन-कौन से आप एफेक्ट अप्लाय कर सकते हैं और आपको मैं यह भी बताऊंगा कलर ग्रेडिंग कैसे आप अडॉप प्रीमियर के थूप और अपने वीडियो को एक प्रोफेशनल बैक ग्राउंड दे सकते हैं चलो स्टार्ट करते हैं प्रोसेस जोस्तों सबसे पहले आपको प्रोजेक्ट करना है जैसे मैं आड़ करता हूं आपको इप्रोजेक्ट नेम आड़ कर सकते हैं जैसे मैं आड़ किया देमों टो इसके बाद आपको चैकरना है import media में जाकर जो भी आपकर project है इसको आपको select करना है For example, मैं select कर लेता हूं ये project और इसको आप open करेंगे यहां के show होने के बाद आपको क्या करना है इस project को drag करना है अपनी timeline के के timeline पो drop हो जो अब मैं आपको बताता हूं basic tool जो generally हम लोग यूज करते हैं YouTube Video Editing जो जो हम लोग generally use करते हैं For example, जैसे आपको किसी File को Spread करना है, Delete करना है, Cut करना है, Copy करना है वो मैं आपको बताता हूँ जैसे for example आपको इस Layer को जैसे यह आपकी Video Layer है, यह आपकी Audio Layer है अगर आपको को स्प्लेट करना है तो आपको यहां सीरसर टूल को उठाना पड़ेगा और जिस्बी सेक्षforward में स्प्लेट करना है तो आपहाँ को बसे क्या कॉड़ साथ的 अप्लाए कर देंана विडियो यह लेट लेट में इसे फ्राट में लेट कमांतन है और unlink करना पड़े हैं आप आप जिस लेयर पर क्लिक करेंगे वो लेयर डिलीट होगी जैसे फॉर एकजामपल आप मैं डिलीट करना चाहता हूँ वीडियो लेयर अब मैंने इसके क्लिक कर दिया और प्लियर कर दिया तो आप आप देखें अब ओल्ली वीडियो लेयर करना चाहते हैं ऐडिलिट करना चाहते हैं रेज़र टूर की मजश से आप सीट पोचन को डिलीट कर सकते हैं तो त्थ आप मैं आप को ऊटाता हू不知道 को एड़राओं चेंज करना है तो आप क्या करेंगे सबसे पहले लिए उस बैटिरॉं को सथेख करेंगे जैसे फार गिस मैंने मैं select करता हूँ एक background और फिर मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप उसको extend करेंगे कैसे मैंने ये background ले लिया और आपको simply करेंगे साथ में मैं आपको यह भी बता देता हूँ कि आप green background को कैसे remove करेंगे ये देखे इस tool का use करके आप अपने background को अपने video layer के बराबर कर लेए तो इसके बाद क्या करना है आपको आपको क्या करना है ये जो आपकी layer है इसको आपको अगर remove करना है green background तो आपकी layer video layer इस background के ऊपर होनी चाहिए जो भी आपने image apply कि है मतलब जो भी आप background चीज़ करने जाहते है इसके बाद आप जाएंगे effect section में मैं आपको सारे section बताऊंगा किसका क्या ही होते लेकिन मैं आपको भी ये basic editing बता देता हूँ इसमें आप simply type करेंगे ultra key, ultra key आपको drop करनी है ये आपने drop की ultra key, ultra key drop करने के पाद आप क्या करेंगे ये color picker को green background पे click करेंगे ये देखे background चीज़ होगे अब मैं आपको बता देता हूँ ये ये आपको complete होगा है कैसे आपको background को change करना है आप इसके बार मैं आपको बताता हूँ color जैसे आपको अपने जो भी है जैसे brightness कम है, contrast कम है और आप इसके three different templates हैं उता भी आप जीश कर सकते हैं तो इसके लिए आपको जाना पड़ेगा color section में color section में आप default में भी select कर सकते हैं जैसे generally में select करता हूँ इसको दोस्तों अगर आपको manually color grading करने है तो आप इन सब चीजों का use करते हैं जो जो मैं आपको बता रहा हूँ इसके three भी आप कर सकते हैं और basic editing के लिए आपको जाना पड़ेगा basic correction पर यहां से आप temperature, tint, exposure, contrast, highlights, shadow, white, blacks यह सब आपको मिलेगा color section में बहुतो basic editing में सबसे रहाद आपको requirement पड़ेगी editing section की जो initial section होता है जिसके हम अपने किसी भी file को record करते हैं अफिर timeline को drop करते हैं color के through आप क्या करेंगे basically जो भी आपकी video है उसको और enhance करने के लिए आप color grading का use करेंगे इसके लिए basically यहां पर सारे option और वैल में है इसके through आप कर सकते हैं और इसके बाद effects, effects generally हम लोग यूज़ करते हैं हर एक चीज में जैसे for example यहां पर show हो रहे है audio effect, audio transition, video effect, keying, video transition यह सब effects आप अपनी requirement के according use कर सकते हैं और मैं आपको basic effects बता जिता हूँ जैसे आपको transform करना है अपने video को तो आप लिए करेंगे transform, देखिए यहां पर transform effect है इसको आपको flip करना है, horizontal flip करना है, mirror करना है इसके through आप कर सकते है, जैसे मैंने यह drop किया इस layer पे और आप देखे, यह देखे, मैंने horizontally flip कर use किया और देखे, यह rotate हो गया ऐसे यह vertically flip कर use कर सकते है, जो generally basic editing में use होता है यह transform basically general editing में use होता है, और मैं आपको यहां इसके through बता देता हूँ आप इसकी position को भी change कर सकते है, जैसे for example आपका background small है, उसको आप large करना चाहते है तो आप scale के option में जाके, इसकी value को आप increase कर देंगे, तो यह change हो जाएगा और इसके बाद मैं आपको बताता हूँ, जैसे आपको इसको rotate करना है, जो तो यह portion आपको show होगा, यह portion आपको show होगा जब आप इसके click करेंगे और effect controls के जाएगे, यह हर एक video का video layer का अलग-अलग होता है जैसे for example यहां पर दो layer है, तो यह दोनों का effect control separate होगा जैसे आपको rotate करना है इसको तो आप rotation पर जाके इसको rotate कर सकते है, value बढ़ाके, यह देखे, आप इसको rotate कर सकते है क्योंकि यह horizontal की है, इसलिए मैं इसको zero करें, अगर for example यह जूसरे format के होता, mobile format में होता तो मैं यहां पर select करता 90 degree और इसके बार मैं आपको बताता हूँ, editing portion मैंने आपको बता दिया, इसके आपको basically editing आपको जो भी करना ही आप इस portion में करिए और colors portion पे आपको color grading के option available है, इसके तुरू आप color grading कर सकते हैं, दोस्तो आप जर्नली color grading के लिए creative न जाके कोई भी profile select कर सकते है, अपने project के according, जो भी suitable हो, तो यह simple और विल्कुल easiest way है, इसके बाद मैंने आपको effects section बताई दिया है, कैसे आपको effects apply करने है, जो भी आपकी requirement है, इसके according आप अपने effects, अपनी video layer पे आपको basically drop करने है, for example, जैसे ही, ऐसे आपको drop करने है, जैसे कोई भी effect है, मैं आपको बता दिता हूँ, कैसे आपको drop करने है, यहाँ से आपको उसको लेना है, और किसी भी layer पे drop कर देना, और audio, audio में जाके आप कर सकते है, audio section में generally use होता है जो भी आपकी audio है, उसकी quality को आप enhance कर सकते है, for example, उसके noise remove कर सकते है, उसको delete कर सकते है, और मैंने audio का एक separate video बनाया है, उसका link मैं description में दे दूँगा, आप नहाँ पे जाके proper audio editing सीख सकते है, जैसे आपके project का काम complete हो गया है, अब आपको इसको export जानना है, export करने के लिए आ आपको export option पर जाके, आपको media पर click करना पड़ेगा, तो दोस्तो export option open हो जाएगा, यह automatic custom उठा लेता है, जैसे आपको यूटूब के video के लिए चाहिए, तो आपको लेना पड़ेगा, edge 0.264, और match rate, automatic यह उठा लेगा, जिस साब से आपके video की quality होगी, दोस्तो, output name में जाके आप click करके, अपने project का कोई भी नाम change कर सकते है, जैसे for example, मैं use करता हूँ user, यह मेरे project का name है, मैंने इसको save कर लेगा, तो आप देखें, इहाँ भी change होगी, बस दोस्तो, जैसे आप project name इहाँ पर change कर लेगा, अगर आपको करना है नहीं, तो वो default, कोई भी project name उठा लेता है जो आपने आपने project name set किया होगा, यहाँ से वो उठा लेता है, इसके बाद आपको, इसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, आपको click करना है export के, जैसे आपको प्रोजेक्ट export होना, इस लाट देखें, दोस्तो अगर आपको किसी भी चीज में doubt है, अगर आप कोई भी दोस्तो ऐसे इंटरस्टिंग वीडियो के लिए टैग बावरा को subscribe करें और इस वीडियो को like करें, thank you